स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने ज़मीन का बंटवारा कैसे कराया जाए। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको चैनल पर मिलता रहे। बिहार राज्य सरकार के द्वारा अब आपसी सहमति के आधार पर भूमि विवाद सुलझाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। लोगों के भूमि विवाद का निपटारा करने के लिए बिहार सरकार कानून बनाने पर भी विचार कर रही है। आपको बता दें कि राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री राम सूरत राय के द्वारा भूमि विवाद निपटारे से संबंधित कुछ जानकारी प्राप्त हुई है। उन्होंने बताया कि जिन भी मामली मामूली बातों को लेकर भूमि विवाद हो रहा है, इससे कानून व्यवस्था पर असर पड़ रहा है, जमीन का उपयोग भी बाधित हो रहा है। बिहार सरकार इस विषय पर चर्चा कर रही है कि सहमति आधारित जमीन बंटवारा को कानूनी रूप दिया जाए। अभी के समय में इस नियम के प्रारूप पर विचार हो रहा है। बिहार राज्य में पुश्तैनी जमीन के बंटवारा में अड़चन विवाद का बेहद बड़ा कारण है। बिहार सरकार द्वारा ऐसा नियम निकाला जा सकता है कि परिवार में बहुमत सदस्यों की राय को कानून रूप दिया जाए। किसी परिवार में दस सदस्य हैं और उनमें से कम से कम छह सदस्य बंटवारा के लिए किसी एक स्वरूप पर सहमत हैं, तो ऐसे मामलों में सहमति पत्र तैयार कर उसे कानूनी मान्यता दी जाएगी। बिहार सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा जमीन संबंधी विवादों को कम करने के लिए रोज नया प्रयोग किया जा रहा है और इसलिए अब हर हर राज्य में अगर किसी भी किसी परिवार में संपत्ति का बंटवारा करना चाहते हैं तो उस संपत्ति का बंटवारा अब बहुमत के आधार पर भी हो सकता है। अर्थात अगर सरल भाषा में सुनते तो किसी परिवार में अगर सात भाई हैं, उसमें चार भाई अगर बंटवारा के लिए राजी होगा तो इस आधार पर बंटवारा किया गया मान्य होगा। अगर आधे से एक ज़्यादा भाई ने बंटवारे के सहमति प्रदान करते हैं तो इसके लिए परिवार में सर्वसम्मति बनाने की ज़रूरत नहीं होगी। बिहार राज्य के कानूनी बंटवारे में तो यह व्यवस्था पहले से है, लेकिन सरकार अब खानगी यानी पंचायत आधारित बंटवारे में यह व्यवस्था करने जा रही है। लेकिन पंचायत आधारित बंटवारे में कुछ शर्तों का पालन करना होगा और यहाँ शर्त होगी कि पांचों में पंचायत प्रतिनिधि का हस्ताक्षर होगा होना जरूरी होगा। बिहार राज्य में पुश्तैनी जमीन का बंटवारा अब नई व्यवस्था के माध्यम से होगा। समय समय पर भूमि एवं राजस्व विभाग द्वारा नए नए प्रयासों के माध्यम से जमीन बंटवारा में होने वाले विवाद को कम करने और रोकने की कोशिश की जाती है। इसलिए।
प्रकार से यह नई व्यवस्था लागू की गई है। नई व्यवस्था में अगर पाँच में से तीन भाई चाहेंगे तो बंटवारा मान्य होगा, लेकिन किसी की हक मारी नहीं होनी चाहिए। और इसी को ध्यान में रखते हुए पंचायत के लिए गठित समिति में मुखिया, हारे हुए मुखिया प्रत्याशी और वार्ड सदस्य का होना जरूरी होगा। इसके अतिरिक्त पंचों के साथ आधे से अधिक हिस्सेदार का भी पंच लाइन में पर हस्ताक्षर करना जरूरी है। और इसी प्रकार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग पूरी जमीन का शेड्यूल के अनुसार सभी भाइयों के नाम अलग अलग जमाबंदी निर्धारित कर दिया जाएगा। बिहार में इस प्रकार के बंटवारे की प्रक्रिया को कानूनी मान्यता पहले ही प्राप्त हो चुकी है। इसके अंतर्गत परिवार का कोई सदस्य दूसरे को हिस्सा लेने से रोक नहीं सकेगा। पंचायत प्रतिनिधियों का हस्ताक्षर जरूरी होगा। बंटवारे के दस्तावेज पर विवाद कम करने को सरकार बनाने जा रही है नई व्यवस्था। परिवार के बहुमत सदस्यों के अलावा पंचायत के मुखिया मुखिया का चुनाव के निकटतम प्रतिद्वंदी वार्ड सदस्य और चकबंदी एवं राजस्व विभाग के पदाधिकारी कर्मचारी दस्तावेज करेंगे और दस्तखत भी रहेंगे। अतः इस प्रक्रिया के माध्यम से आप आसानी से अपने पुश्तैनी जमीन का बंटवारा बिना बिना विवाद के कर पाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही ऐसे ही ज़मीन से संबंधित नई जानकारी पाने के लिए। और बंटवारा करने में लगने वाले कागजात कौन से हैं, तो डेथ सर्टिफिकेट चाहिए, जो पुश्तैनी में जो पूर्वज मर चुके हैं उनका जीवन प्रमाण पत्र चाहिए, एफिडेविट चाहिए, राशन कार्ड चाहिए, लैंड रजिस्ट्री चाहिए, अदर लैंड रिलेटेड डॉक्यूमेंट जो उससे संबंधित ज़मीन की कागज़ है वो चाहिए, मोबाइल नंबर चाहिए, ईमेल आईडी चाहिए, आधार कार्ड चाहिए। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही बिहार से भूमि के बारे में जानकारी लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करना ना भूलें।